क्या stock market में ट्रेडिंग पैटर्न्स बार बार रिपीट होते हैं या नहीं। दोनों ही सिनेरियो में ये वाली ट्रेड आपको बहुत ज्यादा अच्छा पैसा बना के देती। एग्जैक्टली सेम पैटर्न बना है जहां पे हम आप ट्रेड ले सकते थे एंड यहाँ पे बहुत अच्छा प्रॉफिट आपको मिलता, जहां पे मार्केट ने बहुत अच्छा यहाँ पे आपको ट्रेड दिया है एंड बहुत अच्छा पैसा कमाने का मौका दिया है। Hi everyone, hope everybody is doing good. स्वागत है आप सबका एक और नई वीडियो में। सो, आज की वीडियो में हम बहुत ज्यादा एक इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं कि क्या stock market में ट्रेडिंग पैटर्न्स बार बार रिपीट होते हैं या नहीं। वेल, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक इसीलिए है एंड इसीलिए आज मैं इसकी वीडियो बना रहा हूं because last week मुझे दो स्टॉप लॉस हिट हुए थे जहां मैंने एग्जैक्टली अपने ट्रेडिंग पैटर्न के हिसाब से ही ट्रेड किया था, बट इवन then वहां पे मार्केट ने मुझे स्टॉप लॉस दिया था। एंड उसके बाद बहुत सारे सब्सक्राइबर्स हैं एंड बहुत सारे जिन्होंने मेरा कोर्स लिया है उनको भी ये डाउट था कि क्या ट्रेडिंग पैटर्न्स एक्चुअली रिपीट होते हैं या नहीं, एंड उनका कॉन्फिडेंस थोड़ा सा डगमगा रहा था। एंड जब मुझे इस टॉपिक के बारे में मल्टीपल क्वेरीज आई then मैंने ये सोचा कि ये टॉपिक के बारे में वीडियो बनाना तो बनता ही है, because बहुत ज्यादा जरूरी है ये डिस्कस करना कि क्या जो ट्रेडिंग पैटर्न बनता है मार्केट में क्या वो रिपीट होते भी हैं या नहीं। सो, अभी वीडियो में कैसे करेंगे, सबसे पहले मैं आपको उस दिन लेके चलूंगा जहां मेरा एक्चुअल स्टॉप लॉस हिट हुआ था, मैंने क्या ट्रेडिंग पैटर्न में ट्रेड किया था एंड वहां पे मेरा स्टॉप लॉस हिट हुआ था। एंड उसके बाद वही सेम ट्रेडिंग पैटर्न्स में हम देखते हैं कि क्या मार्केट ने और दूसरे दिन हमें लॉस दिया है या प्रॉफिट दिया है। उससे अगर आप दोनों को एक बार कंपेयर कर लेंगे ना, आप एकदम क्लियर हो जाएंगे कि क्या ट्रेडिंग पैटर्न्स रिपीट होते हैं मार्केट में या नहीं। सो, हम यहाँ पे nifty के चार्ट पे आ चुके हैं एंड ये है सेवेंथ ऑफ सितंबर थर्सडे का चार्ट। तो जिन्होंने भी मेरी ये वाली ट्रेड की वीडियो देखी होगी उन सभी को मालूम ही होगा। एंड अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी है then आपको ऊपर का ही लिंक मिल जाएगा इस वीडियो का, आप वो जाके देख सकते हैं। मैंने उस वीडियो में इस ट्रेड के बारे में पूरा डिटेल में समझाया है। तो seventh of September Thursday weekly expiry का दिन, यहाँ पे हमने ट्रेड लिया था एंड यहाँ पे मेरा स्टॉप लॉस हिट हुआ था। सो, यहाँ पे क्या हुआ था, वेल मार्केट ने पहली कैंडल बहुत ज्यादा बड़ी रेड कैंडल बनी थी एंड एग्जैक्टली दूसरी कैंडल के एंड पे उसने अपना सीपीआर ब्रेकआउट किया था। एंड जैसे ही मार्केट ने अपना सीपीआर ब्रेकआउट किया था, यहाँ पे मैंने एक शॉर्ट की ट्रेड ली थी, यहाँ पे मैंने कॉल ऑप्शन सेल किया था एंड मेरा व्यू था कि मार्केट यहाँ से फॉल करेगी। बट यहाँ पे क्या हुआ, वेल स्टार्टिंग के तीन कैंडल, स्टार्टिंग के पंद्रह मिनट मार्केट मेरी फेवर में जा रही थी, मुझे अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा था। लेकिन उसके बाद मार्केट कंटिन्यूसली रिवर्स हो गई एंड अनफॉर्चुनेटली मेरा सेवेंथ ऑफ सितंबर थर्सडे के दिन यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट हो गया था। तो यहाँ पे मैंने ये वाली ट्रेड का एग्जांपल इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि जो भी मैंने इसमें ट्रेड लिया था ये मैंने बस ऐसे रैंडमली ट्रेड नहीं लिया था, मैंने प्रॉपर बैक टेस्ट किया है एंड बैक टेस्ट के अकॉर्डिंगली हमने यहाँ पे ट्रेड लिया था। सो अब जो ये वाली सिचुएशन थी जहाँ पे मॉर्निंग में मार्केट एग्जैक्टली अपने सीपीआर के ऊपर खुलती है एंड स्टार्टिंग में ही, स्टार्टिंग दूसरी या तीसरी कैंडल में ही अपने सीपीआर को ब्रेक करती है नीचे की तरफ। ये मैंने बैक टेस्ट करके देखा है एंड ये आप भी एक बार बैक टेस्ट करके देखिए तो आपको एकदम क्लियर हो जाएगा। ये एक बहुत ज्यादा हाई प्रोबेबिलिटी सेटअप है। सो वेल, stock market में अगर आप trading कर रहे हैं, आपको एक वर्ड एकदम भूल जाना है जो है सर्टेनिटी, एंड बस एक हाई प्रोबेबिलिटी सेटअप होता है जिसको हम ट्रेड करते हैं। सो जो सेवेंथ ऑफ सितंबर को हमने ट्रेड किया था, जिसमें एग्जैक्टली दूसरी कैंडल ने यहाँ पे सीपीआर ब्रेकआउट किया था नीचे की तरफ, यहाँ पे मैंने ट्रेड ली थी। ये एक हाई प्रोबेबिलिटी ट्रेड था, यहाँ पे हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं था कि मार्केट हमेशा प्रॉफिट ही देगी, ये बस एक हाई प्रोबेबिलिटी सेटअप था। लेकिन यहाँ पे सर्टेनिटी हंड्रेड परसेंट अश्योरिटी तब हो जाती है जब वही सेम पैटर्न आप बार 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 रिपीट पे ट्रेड करते हैं, जब भी मार्केट में फॉर्म होता है, then overall hundred percent with certainty आप वहां पे प्रॉफिट करेंगे, उस बात की गारंटी होती है। लेकिन इंडिविजुअल ट्रेड में उस बात की गारंटी नहीं होती है बिकॉज हर ट्रेड का आउटकम अलग होता है। सो सेवेंथ ऑफ सितंबर वाले दिन यहाँ पे सीपीआर ब्रेकआउट हुआ था, मैंने ट्रेड ली थी बट मार्केट रिवर्स हो गई एंड मेरा यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट हो गया। तो इसी ट्रेड के बाद बहुत सारे लोगों का डाउट था कि क्या एक्चुअल Trading Patterns Repeat होते भी हैं या नहीं। सो चलिए अब मैं आपको कुछ ऐसे एग्जांपल्स दिखाता हूं जहां पे यही सेम पैटर्न बना हो एंड उसमें फिर हम देखते हैं कि क्या रिजल्ट रहा। तो यहाँ पे अब हम आ गए हैं सेवनटीन्थ अगस्त थर्सडे का दिन। वेल, सिर्फ एक महीने पहले की बात है, पिछले महीने की ही बात है, जहां पे सेवनटीन्थ अगस्त को एग्जैक्टली सेम पैटर्न बना था। वेल, सेम पैटर्न मैं क्यों बोल रहा हूं, मॉर्निंग में अगर आप देखेंगे मार्केट सीपीआर पे खुली है एंड पहली कैंडल, दूसरी कैंडल, तीसरी कैंडल अपने सीपीआर के अंदर है एंड एग्जैक्टली जो फोर्थ कैंडल है उसने अपना सीपीआर ब्रेकआउट किया है नीचे की तरफ। स्टॉप लॉस आपका सेंट्रल पिवट लाइन के ऊपर है, जो सीपीआर में बीच वाली लाइन होती है उसको सेंट्रल पिवट लाइन बोला जाता है। सो स्टॉप लॉस आपका सेंट्रल पिवट लाइन के ऊपर है एंड टेक प्रॉफिट आपका यहाँ पे वन इस टू टू है। सो एग्जैक्टली जो फोर्थ कैंडल है उसके एंड पे यहाँ पे आप ट्रेड लेते, जहां पे आप 19,400 का कॉल ऑप्शन या तो सेल करते या फिर आप 19,400 का पुट ऑप्शन बाय भी कर सकते थे अगर आपको ऑप्शन बाइंग करनी है तो। दोनों ही सिनेरियो में ये वाली ट्रेड आपको बहुत ज्यादा अच्छा पैसा बना के देती। सो एग्जैक्टली फोर्थ कैंडल के एंड पे यहाँ पे हम ट्रेड लेते एंड मार्केट इस लेवल से कंटिन्यूसली फॉल की है। एंड ये वाला दिन भी थर्सडे का है, जैसे हमने सेवन सितंबर देखा था वो वीकली एक्सपायरी वाला दिन था, सेवनटीन्थ अगस्त भी वीकली एक्सपायरी का दिन है। मतलब अगर आप ऑप्शन सेलिंग करते हैं देन 19,400 के अगर नीचे रहती है मार्केट देन वो प्रीमियम जीरो हो जाएगा एंड सारा का सारा प्रॉफिट आप घर लेके जाएंगे। सो एग्जैक्टली फोर्थ कैंडल के एंड पे अगर आप ट्रेड लेते हैं जहां पे आप 19,400 का कॉल ऑप्शन सेल करते एंड ओवरऑल आपको यहाँ पे वन इस टू टू से भी ज्यादा का यहाँ पे प्रॉफिट मिल जाता। सो, अब यहाँ पे आपको थोड़ा सा यहाँ पे आपका डाउट क्लियर हो रहा होगा कि क्या Trading Patterns Repeat होते हैं। तो यहाँ पे जो trading पैटर्न है ये मैंने कुछ अपने घर पे तो बनाया नहीं है, ये trading पैटर्न मैंने nifty का ही निकाला है, आप खुद जाके देख सकते हैं अपने trading चार्ट पे। सेवनटीन्थ अगस्त थर्सडे का दिन है, एग्जैक्टली सेम पैटर्न बना है जहां पे हम आप ट्रेड ले सकते थे एंड यहाँ पे बहुत अच्छा प्रॉफिट आपको मिलता। तो यहाँ पे एक और एग्जांपल देख लेते हैं जो थर्टीन्थ ऑफ फरवरी मंडे का दिन है। वेल, ये वाला trading चार्ट भी इसी साल का है, फरवरी मंथ का।
जहां पे एग्जैक्टली जो जो पहली कैंडल है वो सीपीआर के ऊपर खुली थी, दूसरी कैंडल भी सीपीआर के ऊपर थी बट वो बेरिश कैंडल थी, एंड एग्जैक्टली जो तीसरी कैंडल है उसने अपना सीपीआर ब्रेकआउट किया था नीचे की तरफ। यहाँ पे आप एक ट्रेड ले लेते, या तो आप कॉल ऑप्शन सेल करते या पुट ऑप्शन बाय करते, दोनों ही सिनेरियो में आपको बहुत ज्यादा अच्छा पैसा मिलता। वेल इसलिए मैं बताता हूँ, जो भी ट्रेडिंग पैटर्न्स हम ट्रेड करते हैं वो ऑप्शन बाइंग ऑप्शन सेलिंग दोनों के लिए ही काम आते हैं। इसमें ऐसा नहीं है कि सिर्फ ऑप्शन सेलिंग को ही काम होता है, बिकॉज अगर यहाँ पे इस लेवल पे आप ट्रेड लेते कितना अच्छा मार्केट फॉल किया है एंड आपको one is to two, one is to three का भी टारगेट मिल गया होता। वेल, ये भी सेम एग्जैक्टली पैटर्न है जो सेवेंथ ऑफ सितंबर को जिसमें मेरा लॉस हिट हुआ है वो वाला पैटर्न सेवनटीन्थ ऑफ अगस्त को, वो भी वीकली एक्सपायरी वाला दिन था उस दिन, एंड आज थर्टीन्थ ऑफ फरवरी मंडे का दिन, सारे के सारे सेम ट्रेडिंग पैटर्न्स बने हैं। एंड ये सिर्फ तीन चार महीने के ड्यूरेशन में ही मैं आपको बता रहा हूं, मैं ऐसा नहीं कर रहा कि मैं आपको चार या पांच साल पहले का इसमें ट्रेडिंग चार्ट दिखा रहा हूं जहां पे मैं बता रहा हूं कि देखिए कि पांच साल पहले भी ये पैटर्न बना था तो अभी वापस ये पैटर्न बन रहा है। सिर्फ तीन चार महीने के अंदर अंदर ही मैं आपको दिखा रहा हूं कि कैसे एक ही ट्रेडिंग सेटअप, एक ही ट्रेडिंग पैटर्न कितनी बार रिपीट होता है। बहुत ज्यादा सिंपल है, मार्केट सीपीआर के ऊपर खुलती है एंड एंड दूसरी या तीसरी कैंडल सीपीआर के नीचे ब्रेक हो जाती है, यहाँ पे आप एक ट्रेड ले सकते हैं। सो थर्टीन ऑफ फरवरी का भी बहुत अच्छा एग्जांपल है जहाँ पे तीसरी कैंडल ने ब्रेक किया है, यहाँ पे भी आप अपनी एक ट्रेड लेते हैं एंड बहुत ज्यादा आपको अच्छा यहाँ पे प्रॉफिट मिला है। सो यहाँ पे आप एक और एग्जांपल देख सकते हैं जो टेंथ ऑफ जनवरी ट्यूसडे का दिन है, जहां पे वापस से वही सेम पैटर्न बना है। जो पहली कैंडल है वो सीपीआर के अपने अंदर है, दूसरी कैंडल भी सीपीआर के अंदर है एंड एग्जैक्टली जो तीसरी कैंडल है उसने अपना सीपीआर ब्रेकआउट किया है नीचे की तरफ एंड जैसे ही उसने सीपीआर ब्रेकआउट किया यहाँ पे आप एक ट्रेड ले लेंगे, या तो आप कॉल ऑप्शन सेल करेंगे या आप पुट ऑप्शन बाय करेंगे एंड रिजल्ट आपके सामने कितनी ज्यादा अच्छी मार्केट फॉल की है। वेल 18,025 पे आप यहाँ पे ट्रेड लेंगे एंड मार्केट 18,850 तक भी गई है। सो ऑलमोस्ट 175 पॉइंट्स भी मार्केट फॉल की है and trust me on this, अगर आप 175 पॉइंट्स nifty में अगर आप कैप्चर कर पा रहे हैं बहुत ज्यादा बड़ा प्रॉफिट आप लेके जाने वाले हैं घर पे। वापस से ये 2023 का ही पैटर्न है जहां पे सिर्फ 4-5 महीने के अंदर अंदर ही एक और एक और बार हमने वही सेम एग्जैक्टली ट्रेडिंग पैटर्न देखा है। मार्केट अपने सीपीआर पे खुलती है या सीपीआर के स्लाइटली ऊपर खुलती है, दूसरी या तीसरी या चौथी कैंडल इमीडिएटली मॉर्निंग में ही अपना सीपीआर ब्रेकआउट करती है नीचे की तरफ, जहां पे आप एक शॉर्ट की ट्रेड लेंगे एंड आप पूरे दिन ट्रेंड को राइड कर सकते हैं। वेल, इसी लॉजिक के साथ ही मैंने सेवेंथ ऑफ सितंबर को भी थर्सडे वाले दिन ट्रेड किया था, बिकॉज ये सारी चीजें मैंने बैक टेस्ट करके देखी हैं एंड मैंने ये देखा है कि जब भी मार्केट ऐसा पैटर्न बनाता है यहाँ पे एक बहुत हाई प्रोबेबिलिटी है कि यहाँ पे हमें अच्छा प्रॉफिट मिलेगा। एंड ये चीज मैंने सेवन सितंबर वाली वीडियो में भी बताई थी कि अगर मार्केट सेम पैटर्न वापस बनाएगा देन वहां पे मैं घबराऊंगा नहीं ट्रेड लेने के लिए एंड मैं वापस से वही सेम ट्रेड लूंगा इरिस्पेक्टिव ऑफ लॉस या प्रॉफिट, बिकॉज मैंने आपको पहले ही बताया है कि हर ट्रेड का आउटकम हो सकता है अलग हो, या तो प्रॉफिट हो या लॉस हो, दैट डजंट मैटर। लेकिन वही अगर, लेकिन अगर एक ट्रेडिंग पैटर्न को आप बैक टेस्ट करके देखेंगे एंड अगर आप बार बार रिपीट पे उस पर ट्रेड करेंगे जब भी वो मार्केट में फॉर्म होता है, एज हमेशा आपके फेवर में रहेगा। सो, मैंने यहाँ पे आपको चार एग्जांपल दिखाए हैं। सो, चार ट्रेडिंग चार्ट के एग्जांपल में सिर्फ एक ऐसी बार था जब हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ है, उसके अलावा तीनों बार यहाँ पे हमें बहुत अच्छा ट्रेंड राइड करने को मिला है। सो, इसीलिए मैं बताता हूँ कि जो भी ऐसा ट्रेडिंग पैटर्न बनता है उसको आप एक बार याद कर लीजिए एंड जब भी वो मार्केट में फॉर्म होता है without any hesitation, without any fear, उसको आपको ट्रेड लेना ही है, कुछ भी हो जाए, बिकॉज यू नेवर नो कि वो बहुत ज्यादा अच्छा प्रॉफिट दे दे। सो चलिए अब मैं आपको एक और एग्जांपल दिखाता हूं, वो है 28 अगस्त मंडे का एग्जांपल। यहाँ पे मैं आपको ये वाला पैटर्न इसलिए दिखा रहा हूं बिकॉज इस दिन हमें सीपीआर ब्रेकआउट नहीं हुआ था। वेल, जब भी मार्केट ऐसा पैटर्न बनाती है एंड अगर वो आसानी से सीपीआर ब्रेकआउट नहीं करती, इसका मतलब मार्केट नीचे जाने के लिए तैयार नहीं है एंड हो सकता है कि मार्केट को सीपीआर पे सपोर्ट लेकर रिवर्सल करना है। वैसी सेम चीज 28 अगस्त को ही, बिकॉज पैटर्न के हिसाब से एकदम एग्जैक्टली सेम पैटर्न था, जहां पे पहली कैंडल सीपीआर के ऊपर थी, दूसरी कैंडल ऑलमोस्ट अपना सीपीआर क्लोज कर दिया था सीपीआर के नीचे, बट उसके नीचे एक बहुत ज्यादा बड़ी विक बन गई एंड उसने अपने सीपीआर पे ही क्लोज किया है। वेल, अगर ये दूसरी कैंडल अपने सीपीआर के नीचे क्लोज होती देन ऑब्वियसली यहाँ पे हम एक ट्रेड ले लेते, बट मार्केट यहाँ पे क्या दिखा रही है, दूसरी कैंडल तीसरी कैंडल बार बार नीचे विक बना रही है, मतलब मार्केट तैयार नहीं है सीपीआर के नीचे जाने के लिए एंड इसीलिए यहाँ पे हम शॉर्ट की ट्रेड नहीं लेंगे। मैजिक ऑफ ट्रेडिंग पैटर्न अगर आप समझ जाएंगे ना कि कितना ज्यादा मैजिक है ट्रेडिंग पैटर्न्स में, देन ट्रस्ट मी आप कुछ और भी ट्रेड नहीं करेंगे, आप सिर्फ जो आपके ट्रेडिंग पैटर्न्स है आप सिर्फ उन्हीं का वेट करेंगे एंड अपने एज का वेट करते हुए जब भी मार्केट में फॉर्म होगा आप ट्रेड करेंगे। सो, इस दिन ट्वेंटी एट्थ ऑफ अगस्त को यहाँ पे आप सीपीआर ब्रेकआउट वाली जो हमने ये जो हमने ये स्ट्रैटेजी देखी है उसमें आप ट्रेड नहीं करेंगे, बिकॉज यहाँ पे दूसरी कैंडल तीसरी कैंडल बार बार रिजेक्शन दिखा रही है सीपीआर के नीचे। वेल ऑब्वियसली बात है, अगर रिजेक्शन दिखा रही है मतलब वो सीपीआर के नीचे जाने के लिए तैयार नहीं है एंड इसलिए हम यहाँ पे एक शॉर्ट की ट्रेड नहीं लेंगे। एंड उसके बाद रिजल्ट क्या होता है, एग्जैक्टली फोर्थ कैंडल आप देख सकते हैं कितनी अच्छी बुलिश कैंडल बनी है एंड उसके बाद मार्केट कंटिन्यूअसली सीपीआर के ऊपर चली जाती है एंड यहाँ पे हम सीपीआर की कोई भी ट्रेड नहीं लेंगे। वेल, मैं इसलिए बता रहा हूँ कि जब भी मार्केट एक्चुअली बेरिश है मार्केट वो पैटर्न बनाएगी एंड मार्केट अपना सीपीआर ब्रेकआउट कर देगी। लेकिन अगर मार्केट वहां पे बेरिश नहीं है एंड अगर मार्केट ऐसा सेटअप बनाती है देन मार्केट आपको कुछ ना कुछ ऐसा इंडिकेशन देगी कि नहीं भाई मैं नीचे जाने के लिए तैयार नहीं हूं, मुझे ऊपर ही जाना है। वो इंडिकेशन आपको पकड़ना है। जैसे 28 अगस्त को मार्केट ने क्लियरली इंडिकेशन दिया था कि नहीं भाई मुझे नीचे नहीं जाना है, तो इसलिए मार्केट बार बार विक बना रही थी नीचे की तरफ। सो ये इंडिकेशन आपको पकड़ना था एंड आपको समझना था कि मार्केट नीचे नहीं जाने वाली, यहाँ पे आप शॉर्ट की ट्रेड नहीं लेंगे एंड आप वेट करते एंड आप देखते कि मार्केट रिवर्स हो गई एंड जो आप लॉस कर सकते थे उस लॉस से आप बच गए बिकॉज आपने अपना ट्रेडिंग पैटर्न्स एकदम अच्छे से यूज किए एंड आपने थोड़ी सी अपनी कॉमन सेंस यूज की। सो चलिए एक और मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूं जो फोर्थ ऑफ सितंबर का एग्जांपल है, मंडे का दिन है। वेल, यहाँ पे भी मैंने ट्रेड लिया था एंड ये भी मेरे ट्रेडिंग पैटर्न के हिसाब से मैंने ट्रेड लिया था।
बट यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस हिट हो गया था। वेल, पैटर्न के हिसाब से जब भी गैप अप हो रहा है एंड कोई भी ऐसे पिवट से अगर मार्केट रिजेक्शन लेके फॉल करती है देन यहाँ पे हम एक अच्छी ट्रेड लेते हैं जहाँ पे या तो आप कॉल ऑप्शन सेल कर सकते हैं या पुट ऑप्शन बाय कर सकते हैं। इस दिन भी फोर्थ ऑफ सितंबर की भी मैंने जो ट्रेड की वीडियो वो ऑलरेडी अपने चैनल पे डाल रखी है, उसका भी लिंक आपको ऊपर कहीं मिल जाएगा, आप वो जाके देख सकते हैं। सो, इस दिन भी मैंने जो एग्जैक्टली फोर्थ कैंडल है उसके एंड पे ट्रेड ली थी, जहां पे मेरा स्टॉप लॉस डेली पिवट के ऊपर था एंड उसके बाद मेरा यहाँ पे टारगेट एटलीस्ट वन टू का था। सो, लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, मार्केट कंटिन्यूसली फॉल करती है एंड टेन थर्टी तक मार्केट अच्छी खासी फॉल करती है एंड मैं बहुत अच्छे प्रॉफिट में था, बट मेरा यहाँ पे वन टू टू का रिस्क रिवॉर्ड फुलफिल नहीं हुआ एंड इसीलिए I was just holding with my trade. But unfortunately उसके बाद मार्केट कंटिन्यूसली रिवर्स हो जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है, हमारा यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट हो जाता है फोर्थ ऑफ सितंबर को। सो, ये वाले दिन भी देख के बहुत सारे ट्रेडर्स को डाउट था कि क्या ट्रेडिंग पैटर्न्स पे हम विश्वास कर सकते हैं। सो, इसका भी मैं आपको कुछ एग्जांपल दिखाता हूं ताकि आपको थोड़ा और कॉन्फिडेंस आ जाए। सो, ये सबसे पहला एग्जांपल है जो ट्वेंटी फोर्थ अगस्त थर्सडे का दिन है, वेल वीकली एक्सपायरी का दिन है, जहां पे अगर आप देखेंगे वेल एग्जैक्टली जो टेन फिफ्टी फाइव वाली कैंडल है उसके एग्जैक्टली एंड पे यहाँ पे आप एक शॉर्ट की ट्रेड ले लेते हैं बिकॉज मार्केट गैप अप हुई है एंड डेली पिवट से वो रिजेक्शन लिया है, जहां पे आप या तो टेन फोर्टी वाली कैंडल या टेन फिफ्टी वाली कैंडल पे एक शॉर्ट की ट्रेड लेते बिकॉज मार्केट ने अपने ट्वेंटी ईएमए के नीचे क्लोज किया है, मार्केट ने अपने डेली पिवट के नीचे क्लोज किया है एंड रिजल्ट आपके सामने कितना अच्छा आपको यहाँ पे ट्रेड मिला है। सो वेल इस दिन की भी मैंने वीडियो ऑलरेडी डाल रखी है तो आप वो जाके देख सकते हैं। हमने बहुत ज्यादा अच्छा प्रॉफिट कमाया था इस दिन। जो भी आप ट्रेडिंग पैटर्न फॉलो करते हैं अगर वो रिपीट हो रहे हैं बार बार मार्केट में, देन आपको इस बारे में लाइव मार्केट में नहीं सोचना है कि क्या ये मुझे प्रॉफिट देगा, क्या ये मुझे लॉस देगा। आपको सिर्फ लॉन्ग रन का सोचना है बिकॉज वही सेम ट्रेडिंग पैटर्न अगर बार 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 रिपीट होता है देन एज आपके हमेशा फेवर में रहेगा एंड लॉन्ग रन में आप अच्छा पैसा कमाएंगे। सो, ये वाले दिन अगर आप यहाँ पे ट्रेड लेते हैं, रिजल्ट आपके सामने कितना अच्छा मार्केट ने फॉल किया है, ऑलमोस्ट 120 पॉइंट्स फॉल किया है एंड बहुत ज्यादा अच्छा आपको यहाँ पे प्रॉफिट मिलता। वही सेम पैटर्न है जहां पे मार्केट गैप अप हुई, कोई पिवट से यहाँ पे रिजेक्शन लेके फॉल करती है। सो जो प्रीवियसली हमने फोर्थ सितंबर में देखा था जहां मुझे लॉस हुआ था, वही सेम पैटर्न ट्वेंटी फोर्थ अगस्त को मैंने ट्रेड किया था एंड यहाँ पे मुझे बहुत अच्छा प्रॉफिट हुआ था। सो यहाँ पे एक और एग्जांपल आप देख सकते हैं जो सेवनटीन्थ मार्च फ्राइडे का एग्जांपल है, जहां पे मार्केट गैप अप हुई थी एंड अपने daily pivot and previous जो हाई है वहां से ब्रेक करके नीचे की तरफ फॉल करती है। जैसे ही वो ब्रेक करती है नीचे की तरफ आप एक ट्रेड ले लेंगे एंड कितना अच्छा आपको मार्केट ने यहाँ पे टारगेट दिया है। वेल ऑलमोस्ट अगर आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट अराउंड 75-80 पॉइंट्स का मार्केट ने टारगेट दिया है nifty में। वेल अगर आप nifty में ट्रेड करते हैं एंड 75-80 पॉइंट्स अगर मार्केट मूव करती है आपकी डायरेक्शन में, बहुत ही आसानी से one is to two, one is to three का आपको टारगेट मिल सकता है। बट वही है कि अगर आप यहाँ पे और लालची हो जाते हैं देन मार्केट रिवर्स हो गई। बट वही है कि जब भी जैसे ही आपका वन इज टू टू या वन इज टू थ्री जो भी आपने टारगेट डिसाइड किया हुआ है, जैसे ही वो आपको मार्केट में मिल जाए तुरंत वो लीजिए एंड मार्केट से निकल जाइए, बिकॉज मार्केट कभी भी रिवर्स हो सकती है। सो इसलिए सेवनटीन्थ ऑफ मार्च का सेम एग्जांपल है, मार्केट गैप अप हुई, फॉल की एक यहाँ पे daily pivot and previous day high से बहुत अच्छा आपको टारगेट मिला है। सो दैट्स इट गाइज, ये था मेरे दो ट्रेड्स के बारे में जहां पे मेरे ट्रेडिंग पैटर्न के हिसाब से मार्केट ने पैटर्न बनाया था एंड वहां पे मैंने ट्रेड लिया था, बट अनफॉर्चुनेटली मेरे ट्रेड लेते ही मार्केट रिवर्स हो गई थी, जिसकी वजह से मुझे लॉस हो गया था। बहुत सारे लोगों का डाउट था कि क्या ट्रेडिंग पैटर्न्स पे विश्वास किया जाता है, and now I am sure कि बहुत सारे लोगों का ये डाउट क्लियर हुआ होगा, बिकॉज वही सेम एग्जैक्टली सेम पैटर्न के साथ मैंने आपको प्रीवियस एग्जांपल्स दिखाए हैं जहां पे मार्केट ने बहुत अच्छा यहाँ पे आपको ट्रेड दिया है एंड बहुत अच्छा पैसा कमाने का मौका दिया है। वेल, मैं बार बार अपनी हर बार यही वीडियो में बताता हूँ, हर ट्रेड का आउटकम अलग हो सकता है। वेल, हो सकता है कि आपने कोई ट्रेड ली, उसमें लॉस भी हो सकता है, उसमें प्रॉफिट भी हो सकता है, हर ट्रेड का आउटकम अलग होता है। लेकिन अगर आप कोई एक पर्टिकुलर ट्रेडिंग पैटर्न को ट्रेड करते हैं जो बार बार मार्केट में रिपीट होता है, देन उसका एज आपके फेवर में रहता है एंड अगर एज आपके फेवर में है देन लॉन्ग रन में हंड्रेड परसेंट आप पैसा कमाएंगे, उस बात की सर्टेनिटी पूरी पूरी है। एंड ये जो मैंने आपको सारे ट्रेडिंग पैटर्न्स के एग्जांपल्स दिखाए हैं जिसमें मार्केट ने अच्छा पैसा बना के दिया है, ये मैंने आपको दो साल तीन साल पुराने नहीं दिखाए हैं, ये मैंने आपको इसी साल के टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री के अंदर अंदर के दिखाए हैं कि अगस्त में मार्केट ने बहुत अच्छा पैटर्न बनाया था, फरवरी में बनाया था। एंड ये सिर्फ एक ही पैटर्न नहीं है जो मैं ट्रेड करता हूं, ऐसे बहुत सारे पैटर्न्स हैं जो हम ट्रेड करते हैं एंड ये सारे पैटर्न्स मार्केट में बार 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 रिपीट होते हैं एंड जो भी पैटर्न्स ऐसे बार बार रिपीट होते हैं हम उनको ट्रेड करते हैं इररिस्पेक्टिव ऑफ लॉस या प्रॉफिट। हम उसमें डरते नहीं है कि इस ट्रेड में क्या होगा, या तो प्रॉफिट होगा या लॉस होगा। सो यहाँ पे मैं इमोशंस बिल्कुल भी नहीं लाता हूं, मैं मार्केट में बैठता हूं, मैं अपने ट्रेडिंग पैटर्न्स का वेट करता हूं। अगर ट्रेडिंग पैटर्न फॉर्म होता है मैं वहां पे ट्रेड लेता हूं, अगर ट्रेडिंग पैटर्न फॉर्म नहीं होता मैं वहां पे ट्रेड नहीं लेता। It is as simple as that. मैं इमोशंस में नहीं आता हूं कि मुझे चार दिन लगातार लॉस हो गया तो मैं पांचवें दिन भी लॉस कर सकता हूं। वेल, हो सकता है लॉस हो, लेकिन हो सकता है प्रॉफिट भी हो जाए, बिकॉज आपको मालूम होना चाहिए एज हमेशा आपके फेवर में रहेगा अगर आप कोई ऐसे पर्टिकुलर ट्रेडिंग पैटर्न्स फॉलो करते हैं तो। एंड इसीलिए मैंने अपना जो टेन ट्रेडिंग पैटर्न्स वाला कोर्स है वो लाया है, बिकॉज जो भी नए ट्रेडर हैं जिनको नहीं मालूम कि कहाँ जाना है, क्या ट्रेड करना है, उनकी डायरेक्शन क्लियर नहीं है, देन आप वो जाके वो वाला एक बार कोर्स देख सकते हैं, बिकॉज वहां पे हमने टेन ट्रेडिंग पैटर्न्स डिस्कस किए हैं जहां पे हमने क्लियरली बताया है विद प्रॉपर बैक टेस्ट, और हर ट्रेडिंग पैटर्न्स के कम से कम पच्चीस से तीस मैंने वहां पे एग्जांपल्स बताए हैं जहां पे आप देख सकते हैं कि वो पैटर्न कितनी बार रिपीट हुआ है, कितनी बार आपको प्रॉफिट हुआ है, कितनी बार आपको लॉसेज हुआ है, ताकि आपके सारे के सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। So that's it about the video today. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो एंड आपको सब समझ आ गया हो जो भी मैंने आपको समझाया है। अगर इसके अलावा आपको कोई डाउट है तो आप मुझे वीडियो के कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। I will be more than happy to answer all your queries. So यही था आज की वीडियो के बारे में and let's meet in the next video then.